यही पचास ओटा क्वेश्चन जरूर यह बाट चाहिं सोलूशन गरना सकनू हुँछ और अस्ते संभावित क्वेश्चन जरूबसेट हरना चाहाद जरूँँच वन्या हम्डवा चैनलले लाइक, शिर क्वेश्चन जरूदो गरना यदि वीडियोज रा एक्सप्वानेशन रामडो लागी और यही ज़ुपानी वीडियोज जरू जरू हरनू हला रो सुने रो धेरेने एक्कुरा याद होंचा रो केही केही क्कुरा रो लेखनू कोनी राम्रे हो तेही बायरा जुन कुरा तपाय अरले था छे न रो नाया लाग्षा त्यो नोट गरनू अला रो आजा को क्वेश्चन सेरीज तीर लग देशो मा आजा को स्वाइल मेकेनिक्स को मा पचास ओटा डिडेल एक्स्प्लानेशन को सेरीज लियरा आया कोशुंँ घरनू होस आजा को फर्स्ट क्वेश्चन विच विच वफ फ्लोइं रिपर्जेंट दा मेजर अफ पर्तिकल साइज एक को सही एंशर कुन हुन्छा अप्शन A मार हे कोशा स्लोप अफ ग्रेडेशन कर्व अफ स्वाइल B मार हे कोशा कोफिशेंट अफ उनिफर्मिटी C मार हे कोशा फाइनेश अफ दा स्वाइल D मार हे कोशा रिलेटिव इंडेक्स यासको मार एक्स्प्लानेशन सुनाओ देशो ता पहला है पर्तिकल साइज रिपर्जेंटेड वाय दा कोफिशेंट अफ उनिफर्मिटी Ce year Cu is equal to D60 by D10 हून्फ या कुरा थाइसा अनि large the value of Cu larger in the range of particle size हून्छ Ce year Cu को value 4 भनदाभपदी भने well-graded gravel हून्छ Ce year Cu को value 6 भनदाभपदी भने well-graded sand हून्छ Ce year Cu is the right answer in the current situation रिपजन मेजर उप़र्टिकल साइज यसको सही एंसर हुँच तपाईको कोफिसेंट अफ उनिफ़र्मिटी अईलियरो भए कोफिसेंट अफ उनिफर्मिटी को फर्मुला यो फर्मुला अपनी धेरे पटक सोदी सँगे को और वेल ग्रेडबर ग्रेवल, क्यों बॉड़ी का व की सखीन बॉड़ी घवर्यावपस जम्यरा है और को question मा रहे कोछा if the wide ratio of the soil sample is given by 0.58 what is the porosity of the soil sample तपाले था चब wide ratio को formula हुँँचा volume of wide by the total volume of soil mass और porosity को formula थाईचा volume of wide by the total volume of soil in solid हुँचा और porosity मा चए volume of wide by the total volume of soil mass हुँचा यह समा just volume of soil in solid हुँचा रो यह समा total volume of soil जती moisture content रड़ुपनी लगायार जती total volume हुँचा नित्य हुँचा porosity मा तहीं बार यह दुबे फर्मुला मा चए मा थी volume of void by the total volume of soil in solid अब यह समा एरनू हस volume of S मा के भने गोशा porosity भलना निकाले गोशा और E volume of यहने की void ratio चाहिए दी चगेशा तो इसको relation हता पाएगो यदि porosity is equal to E by 1 plus E हुँचा रह भाइड ratio is equal to porosity by 1 minus porosity हुँचा तो इसमा कुन फर्मुला लाग सता पाएगो porosity निकालना भने शा तेमे भाइड E by 1 plus E लगावनूस एसको सही उतर आउने शा यह simple चाहिए formula हो यह स्तो इसमा चाहिए लोक्सेवामा जाना सक्छे यह समा question चाहिए लोक्सेवामा जाना सक्छा तेमे भाइड एसमा porosity is equal to यह relation चाहिए था पाएगो यह चाहिए relation तपा यह दी था पाँनु भाइगो होने जुम्सुके भाइड रेश्यो और पोरोसिटी को question आउस तपा यह सल्व गरना सक्छन हुँँँच कुने भाइड रेश्यो हाले रपनी सोच्छा अकुने भिला यो नोमेरिकल सानोतिनो नोमेरिकल हाड रेला सोच्छार यो फर्मूला धेरेने इम्पोटेंट हो याद गरनु होला अब क्वेश्यो नमार अरको तीन तीरा जाओ तीन नमार क्वेश्यो नमार क्ये रहेको छा इप था भ्याइड अफ दास भेश्यों की राङी स्टाओ क्विल्ड विला यह benefit आप अब क्वेश्यो नोमेरिकल सानोतिनो तेसमा moisture present हुदे न, र यदि partially saturated soil हुदा खेरी तेसमा volume of air, water, solid, tin water हुँँछा, र फुली saturated हुदा खेरी तेसमा air content हुदे न, फुली air void हुदा रुवाटर ले पूरेक हुँछा, तेहिए बहर एसको सही उतर के हुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद तेहिए बहर, तेहिए बहर एसको सही उतर हुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद स्पेस्फिक ग्राविटी पता लागा शा यो पनी याद गरनू हला यो पनी धहरेने इंपोर्टेंट चाहिए रहेको शा क्वेश्चन अनि रिंग अन्ड बॉल टेस्ट चाहिए डिटर्माइन गर्षा त्यो सफ्ट निंग पॉइंट अब बिटुमिनस मेटेडियोल को अब क्वेश्चन नमर चो मा के रहेकोषा प्लास्टीची इंडेक्ष अंड प्लास्टीक लिमेट बिट लिमेट है ते वेर यो रिलेस्टन लाए यूज गरेड़ तपायरू कुने येवटा थर्ड चाए भालू दिया छेना होने तपायरू निकालना सकना हुन्छा यो सानतिनो नुमेरिकल सोधना सक्षा यत्ती समलोक सेवामा पनी जाना सक्षा क्वेश्चन हडू ते वेर यो रिलेस्टन हडू चाए अली अली याद राखनू हला यदि IP is equal to WL minus WP छा होने WL liquid limit is equal to k हुन्छा liquid limit is equal to IP plus WP हुदा आखेरी 25 plus 20 गर्दा आखेरी 45 और परसेंटेज मा छा ते वेर 45 परसेंट by 100 गर्दा आखेरी 0.45 आउने भाए ते वेर याशको एंसर D हुन्छा यो शानतिना रिलेस्टन ले चाए क्वेश्चन अडू सोधी रहा हुन्छा ते वेर यो रिलेस्टन चाए 9 बिटसीने हुला अब क्वेश्चन नमर और को 7 ती रा जाऊ वीच अब दा फ्लोईंग इस जिटर्माइन्ट विद दा हेल्प आप पिकनोमीटर अगी मा भनी से गे थे पिकनोमीटर ले तपाएको स्पेस्पिक ग्राविटी रा वाटर कंटेंट पता लगा हुँछा ते वेरेसको चाहिए सही उतर हुँछा तपाएको वाटर कंटेंट है स्पेस्पिक ग्राविटी अप्शन सी चाहिए सही उतर हो और अधर मेथ़ड वाटर कंटेंट पता लगा हुँछा अधर मेथ़ड हडुपनी सा जुनकी ओभन ट्राइंग मेथ़ड, कैल्सियम कारवाइड मेथ़ड, रेडियाशन मेथ़ड अनि सेंट बाथ मेथ़ड और अलकोहल मेथ़ड यो चाहिए सबे वाटर कंटेंट ने पता लगा हुँछा लागी यो मेथ़ड हडुपनी सायोपनी याद गरनू अला यो बाटर तपैको चारपाज ओटा क्वेश्चन येतिके सोल भेरे आछा अब क्वेश्चन नमर आर्थी रजा, आर्थ मा क्या रहेको छा द अनि डडड़ रर स्वाइल टांस्पोर्टेड बाई ग्राविटेस्नल फोर्स ग्राविटेस्नल फोर्स बाटा चाहिं कुन-कुन स्वाइल चाहिं टांस्पोर्टेड हुन्छ यस बाता टेलस रा टेलस चाहिं ग्राविटेस्नल फोल बाटा हुन्छ रा कोली वेल स्वाइल ये ना ग्राविटेशनल फोर्स लगावनु वला तेसमा, र कुने चोटी यो अप्चन हालेरा सोच्छा र कुने चोटी एंसर हालेरा सोच्छा, तेवह रहा यसमा नजुगिनी होला, र एलुभेल सोध्दा खेरी डिपोजिटेट बाई रिभर वाटरले होंचा, र लक्ष्ट्रें स्टेकरम मा क्वेश्चन नमर दस माहरनूस, इप दिग्री अफ साचुरेशन अफ स्वैल इस गिवन बाए 67.89% इप दिग्री अफ साचुरेशन को वालू दिशाके शा, इप दिग्री अफ साचुरेशन को वालू दिशाके शा, अर सर्फ प्र मैंड कंची को हुथ इस इती सम्हों सेया चाहे चाहे घरी कंची क्म ‎ब अर्वा, कंची क्के लिस चाहे। रदी एयर कंटेंट को फर्मुला रदुबय बिच को यो रिलेशन जुन सा S पलस S E is equal to 100% यो चाहिन रा याद गर्दीन होला यो चाहिन यद्धी समा क्वेश्चन चाहिन जाना सक्षा यो कुनी ठूलो नुमिरिकल पनी होईने यो चाहिने जस्ट यो टा एडिशन रस्ट्राक्शन को गर्दा आखिरी आऊछा अब क्वेश्चन नमर अब क्वेश्चन नमर एक आराना हैनुस दा मौस्चर कॉंटेंट इन आ स्वैल सेम्पल इस 18.2% यो चाहिने यो स्प्सक्विक ग्राविटी अफ़ इस इकल तो 2.65% यह को छा, और E is equal to what, S is equal to 1, हीना, saturation, हीना, S मा के बने को छा, what is the white ratio for the sample, if the soil is fully saturated, याने कि S is equal to 100% छा, fully saturation छा, S मा योटा मात्रे फर्मुला सा तपाइको, S E is equal to WG, याने कि सेह वाग याद राखनो वला, योकुरा याद राखनो वला, सेह वाग, S E is equal to WG, S E is equal to WG, योकुरा योकुरा मा हीना, सेह वाग याने कि सेह वाग याद राखनो वला, योकुरा मात्रे फर्मुला सा तपाइको, S E is equal to WG, योक बने कि सेह वाग याद राखनो वला, एसको सही उतर सी उनेवायो अब क्विस्चन नमर तेरा तिला लागो Which of the following represent the white ratio of soil sample whose porosity is 0.452 एना एसमा क्ये भने कोछा white ratio के निकालना भने शा अगी चाहिए तेही porosity निकालना सोध्या थियो porosity निकालना सोध्या थियो void ratio दियरा porosity निकालना सोध्या थियो एस्टे question अड़ो तो लोक्षेवा मां गुमाई रहा हुँँच तेरे depth मां जादे जादे न तेही भर यो question अड़ो ले पटक्के न विडशीनी होला यो relation चाहिए याद गरना होला E is equal to volume of void by the volume of solid porosity is equal to total volume of soil mass यो चाहिए याद राखना होला E is equal to void ratio र एसको porosity को relation चिप पनी याद राखना होला E is equal to porosity by 1 minus porosity र porosity is equal to E by 1 plus E हुँच यो चाहिए याद राखना होला आगी पनी मा भनी सके थिया टेबर एसको सही उतर हुँच 0.825 अब क्वेस्चन नमर पन्दर तिर जाओं क्ये रहेकोष पन्दर मा Which of the following sounds the correct order of increasing the surface area of given soil surface area of soil चाहिए correct relation है न increasing order मा दिये कोष त्यो चाहिए कुन हुँच कुन चाहिए सही हुँच त्यो कुरा याद राखना होला अब यासमा क्ये रहेगोष यदि size of the particle यदि तपयको decrease हो भने तपयको surface area चाहिए अफ़ पार्टिकल इनक्रीज हुँच त्यो बहर यास्तो क्रम मा चाहिए हरदा खेरी यदि collidal soil हुँच collidal soil हुँच त्योसको चाहिए size of the particle size of the particle चाहिए decrease हुँच रव surface area चाहिए increase हुँच पखयर collidal को चाहिए collides को चाहिए सब बन्दा body surface area हुँच त्यास पशी clay को हुँच त्यास पशी shield को हुँच रट्यास पशी clay को साइज ति पैल है Less than 2 micron हुँच shield को size 75 micron देखी 2 micron सम्म रो स्यांड को साइज चाएज 475 mm देखी 75 माइकरोन सम्मा ग्रैवेल को साइज चाएज 80 mm टू 4.75 mm हुन्छ रो कोबल्स को साइज हुन्छ तपैको 300 mm टू 8 mm रो बोल्डर को साइज हुन्छ तपैको 300 बंदा माथी तही बहरा यदि साइज तपैले था चबने यज़को साइज हुन्छ उसको चाएज चाएज साइज चाएज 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 च and the coefficient of uniformity of a given soil sample is 1.0 and 4.0 respectively the ratio of effective size to the diameter through which the 30% of the total soil mass is passed is एसको चाहिए किये रहेको सतापाइको एसको relation पहला है अर्नूस coefficient of gradation और coefficient of curvature जसले वन्चो उसको formula चाहिए D30 को square by D60 into D10 is equal to 1 उन्चो सबेले थाशा यो 1 दिये को सयस्मा तो एसको formula चाहिए यो हो D30 को square by D60 into D10 और अगाडी चाहिए coefficient of uniformity Cu is equal to D60 by D10 हुन्चो एसको चाहिए value 4 दिये को सो coefficient of uniformity रो coefficient of curvature को भैलू दिशके चा find D10 by D30 भने को सा what k हुन्चो find D10 by D30 एसको चाहिए correct relation k हुनो सक्षा यदि S मा हैर्दा केरी यदि कर्भेचर वला मा हैर्दा केरी D60 is equal to D60 is equal to तप एको 4 into D10 हुन्चा है ना 4 into D10 हुन्चा यदि यो D60 को भैलू तप एसमा यदि put गर दिनु भयवने एसको चाहिए D10 रो D30 को रेशियो मा आय हाल्चा तर एसको चाहिए 4 आयो 4 को चाहिए root करदा आखिरी 2 हुन्चा तर एसमा चाहिए D30 by D10 को रेशियो चाहिए 2 हुन्चा तर एसमा चाहिए सोधे को पनी तेही हो एसमा भने को चाहिए the ratio of the effective size of the diameter through is the 30% of the total soil mass है ना अनि 30% of the total soil mass ते भने को चाए D10 by D30 कती हुन्चा तर एसमा चाहिए D30 by D10 कती हुन्चा तर एसको चाहिए उतर चाहिए यो हुन्चा यो रिलेशन यो द्योटा रिलेशन चाहिए कोफिसेंट अफ उनिफर्मिटी रा कोफिसेंट अफ करवेचर को यदी रिलेशन था गर्नो भवेवनें तपा यो क्वेश्चन आरामले शोल्व गर्नोंचा कुने पनी क्यालकुलेटर को पनी जरूरी यो देनाड़ यस्तो सम्मा इंजिनेरिंग लेवल मा चाहिए सेंटरल लेवल मा यस्तो सम्मा क्वेश्चन जाना सक्षा आमरो लक्षेव मा पनी यस्ते कराम आवा क्वेश्चन नामर 20 मा जाना For which of the following soil plasticity index is maximum Plasticity Index कुन मा चाहिए maximum हुँछ यह न Soil Type या यह नो Sand को चाहिए सब बंदा कम Plasticity हुँछ Ia is equal to Ip is equal to 0 हुँछ Plasticity Index सब बंदा कम हुँछ Silt को चाहिए 10 to 15 हुँछ Clay को चाहिए 15 to 100 हुँछ यह पनी यादगरनो वला Sand को चाहिए 0 हुँछ सब बंदा more plastic चाहिए clay हुँछ यह बंदा पनी बढ़ी चाहिए यह टा चाहिए त्यो हुँछ के बंदा पनी बढ़ी चाहिए यह टाचाहिए त्यो जसको चाहिए बोल त्यो Black Cotton Soil यह दी सोद्दा खेरे त्यसको चाहिए सब बंदा चाहिए plasticity maximum हुँछ त्यसपची clay कही हुँछ त्यसपची silt रस्यांड को यह कुरा याद राख दिनो हला कुने कि त्यो पनी एक चोटी सोदी सगेगो कती जनले clay मा आने राऊँछ त्यसको चाहिए सही उतर हुँँछ Black Cotton Soil यह समा चाहिए सही उतर हुँँए Plasticity Index S मा चाहिए Plastic Index S मा चाहिए Plastic Index S मा चाहिए Silt को चाहिए 10 to 15 हुँछ यह कुरा याद राखना हुँछ Clay को चाहिए 15 to 6 हुँछ Sand is a non-plastic soil sand बन्छ यह त्यो पनी याद राखना हुँछ यस्ते करम 22 मा जाओ The grain size of medium graded sand lies between grain size of medium graded size यह particle size distribution चाहिए याद गरना हुँछ type of soil size कती हुँछ कुन-कुन type of soil कती size हुँछ यह याद राखना हुँछ अब टाइप of soil यह थी bolder 300 mm बंदा body bolder 300 mm to 80 mm कोबल्स हुँछ रग्रेवल 80 mm 475 mm रग्रेवल हुँछ तब यहरो वीडियो पाउज गरेड़ अपनी तब यहरो नोट गरना सकनू हुँछ यह जहरेने इंपोटेंट चाहिए मेडियों ग्रेड़ेड़ सैंड को चाहिए मेडियों ग्रेड़ेड़ सैंड को यह हुँछ 2μ2 0.425 यह को सही उतर B हुँछ अब क्वेश्चन अब क्वेश्चन नमा 24 मा यहरूं 24 मा के रहे को सह Which of the soil poses zero plasticity index Zero plasticity index देक्स को को हुँछ 6 exc run 9 andcción ग्रेड़ को चाहिए अब क्वेश्चन नमा 26 मा यहरू Which of the soil poses zero plasticity index ग्रेड़ चाहिए मा भनिसे कहे थ्यो non- tutte ास्टिक हुँछ त्या सरीपनी केले काई क्वेस्टन सोधी रहा हुँँछा, प्लास्टिक सिटी इंडेक्स स्यांड ग्रेवल को चाहिए 0 हुँछा, नन प्लास्टिक स्याल भाय को ले, आप इस इकल टू लिक्विट लिमिट मैनस प्लास्टिक लिमिट हुँँछा, यसको सही उतर होने भाय अब ग्रेवल को स्यांड शोकी ग्रेवल शो, स्यांड शो, अशमा शी उप्शन चाहिए उन्छा, अब क्वेस्टन नमा 27 तिरा जाओं question number 27 मा रहे को छा what would be the void ratio of soil mass if the porosity of soil is 0.35 यदि porosity चाहे 0.35 भयो बने यशको void ratio कती हुँँचा यश मा चाहे आमी time waste न गरने किना की पहला आम डिस्क्राइब गरी सके छा गरी सके छो यशको चाहे void ratio of soil mass यशको कती हुँचा चाहे 0.538 तेही बने यशको सही उतर C हुँँचा यपनी question मा डिसक्राश गरी सके छो caching grand apparatus is used to find out liquid limit find out गरना को लाई कोन penetration यो caching grand apparatus यउज गर्छो तेह बने यशको सही उतर A हुँचा अब 29 मा के रहेको छा if the plasticity index of soil mass is 0 the soil is plasticity index यदि 0 भय बने यश मा चाहे सही उतर कुन हुँचा यदि IP is equal to plasticity index रा sand को चाहे IP is equal to 0 हुँचा रा 10 to 15 हुँचा रा अकले को चाहे 15 to 100 हुँचा अमा पहला डिसक्राश गरी सके को तेह बने यशको IP is equal to 0 sand को हुँचा यशको सही उतर A हुँचा हुचा नमा 29 मा एरनुच स्टोक्स लाव is valid only if the size of particle यदि size particle यदि 0.2 mm to 0.0002 mm हुदा खरी यव बिट्विन को वालु मा चाहे भारीज गर्शा तेही बहरा अशको सही उतर यह हुँचा रा भी अब स्टेकरम मा 30 नमर क्वेश्चन समा फूल एक्स्प्लानेशन वीडियो है नुभायो अब 31 मा जाओ फूली स्याचुरेटर स्वाइल इस सेट टूबी सेट टूबी टू फ्यज सिस्टम विद स्वाइल अन्ड वाटर चाहे इसको सही एंसर हुँचा अब स्टेकरम मा क्वेश्चन नमर 32 मा जाओ क्वेश्चन नमर 32 मा जाओ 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 वाटर कांटेंट को फ़रमुला इसको फर मुला यह बहा जाचन वालार Really 22 I,1 22 I,1 22 I,1 22,1 22 I,1 20 12 जा पॉरमीया हं जाओ जाओ दाकरि 20 जाही ह विदित को सही एंसर हुँचा जाओ जाओ 63 नमर को क्वेश्चन गाण डीर आफके रह को जाँचा water content of a soil can, water content को formula हन्छ, weight of water by weight of solid है न, weight of soil, weight of water by weight of soil, W, W by W, S, the W को value चाहें, greater than 0, 0% or equal to 0 है न, 100% बंदा, take the value, take the value greater than, minimum value तो 0 हन्छ, there is no upper limit of the water content है न, ते बहरा आशको, be greater than, greater than 100% हन्छ, content of a soil, minimum चाहें 0 हन्छ, ते बहरा आशको चाहें, upper value चाहें न, ते बहरा आशको be greater than 0, 100% हन्छ, यस्ते करमा योटा धेरेने important question को question आया को सा, जुनकी धेरे पटक सोधी सकेको question हो, अनि यो 33 question रहे को सा, ते बहरा को, residual soil are formed by, residual soil are formed by, यसको सही उतर कुन हों छ, यसको, residual soil are formed, if the soil is still located at location, caused residual soil where it is formed, या, अनि यसको, residual soil, if the moves from the position formation, it is known as transported soil, यदि transportation agency है, या, transportation agency को यो question हो, यो agency बला question आवदा खरी यो कुराया जाकनू, यदि यलिवेल soil दियो को सह भने, deposited by river हुन्छा, यदि लके strange soil deposit भन्छा भन्छा भन्छा, यदि लके strange soil deposit भन्छा भन्छा भन्छा, ते चाहिए, marine deposited भन्दा, sea water ले चाहिए, marine deposited को काम गर्छा, ग्लेसियर चाहिए, transported by ice गर्छा, रहसमा सोधे को question के हो, ये लिवेल, ते भरा river water ले चाहिए, यो हुन्छा, अब यसको चाहिए, सही उतर, residual soil को चाहिए, सही उतर हुन्छा, तपैको, यही water ने, सही उतर हुन्छा, अनि यह 34 को question मा पहला ने, discuss गरी सकेगो question मध्या ने हो, according to utterberg, utterberg को योटा graph हुन्छा, त्यो मध्य, सब video मैं description करदे आयागो, so the soil is said to be medium plasticity, if the plasticity index is, medium plasticity को के चा, medium plasticity को या यारनो, 0 चाहिए, non plastic को हुन्छा, और, less than 7 चाहिए, low plastic को, 7 to 15 अथो, 17 चाहिए, medium plastic को हुन्छा, तेहिवारे, अशको, सही उतर हुने, भायो तपैको, 7 to 7 to 17 है न, 7 to 17, तेहिवारे, अशको, सही उतर चाहिए, B हुन्छा, medium plasticity, और, highly plastic वने को, 17 वन्दा बड़ी, याने की 15 वन्दा बड़ी पनी highly plastic, याने की 100 सम्मा चाहिए, highly plastic हुन्छा, non plastic वने को stand हुन्छा, यो पनी याद राखनो अला, कुने युने कुने यस्तो question अरो, आय राक्षा, कुने युने कुने बला है न, अब तिन, यो 34 नमर समा भय, अब 35 नमर तिरा जाओं, 35 नमर को question के रहे कुछा, which of the following is the most accurate method for the determination of water content, यो चाहिए, सबय चाहिए, उसको हो, याना, water content निकालने ने method हो, तर सब बंदा body चाहिए, most accurate चाहिए, oven drying method हुन्छा, ते बर आशको answer चाहिए, यह होने हुन्छा, याना, question number 40 मा रहे कुछ, relative density of compacted dense sand is approximately equal to, याशको चाहिए, 0.65 to 85 हुन्छा, तर स मा चाहिए, 65 रा 85 मा चाहिए, कुन लगाऊना सकना हुन्छा, तपायरो, body बला लगाऊनू, compacted dense sand, ते बर याशको चाहिए, याद गरेड़ अपनी भायाना, logically, यो answer भू करू मा चाहिए, यो चाहिए, याद राखना हुला, 0.95, relative density को फर्मुला हुन्छा, E maximum minus of E by E maximum minus of E minimum into 100% रा परसेंटेज को अधार मा, soil classification गरेको चा, very loose sand हुदाखरी, 0 to 15% relative density हुन्छा, रा loose sand हुदाखरी, 25 to 25, 25 रा 35, 65 हुदाखरी, medium रा 65 to 85 हुदाखरी, dense रा 85 to 100 हुदाखरी, very dense हुन्छा, यो पुरा याद राखना हुला, रा यो क्वेश्चन पनी धहरेने important question हुद, Geological cycle of the formation of soil, यो पनी स्वधिशगे का क्वेश्चन हुद, सब बंदा पहला, आप येवल, त्यस्पची टांस्पोर्ट हुन्छा हुन्छा हुन्छा, योटा पहार जस्तो हुन्छा, त्यसलाई चाहिए, चाहिए था,क्राइब टांस्पोर्ट घर्शा टेसपची ट्यपोजिट घर्शा ट्यस्पची ट्यस्पची वेद्रिशा आइना, scenario devil, त्यस्पची क्वेश्चे वेद्रिशा, यो पीएवल त्यस्पची टांस्पोर्टेश्ण ट्यस्पची डिände, अगी ने ने तो पहले खुले भणदा पनी बोडी को याशी ब्लैक कोटन हुन्छ यादी ब्लैक कोटन उपचन मााज भणे ब्लैक कोटन नत्र ए Shell ब्लैक कोटन ने ऐ खुले हुन्ज थे वे फिले को अपर भूसीन अल्तिक्ट कारे थे खेला इथे थेमाव्चे मिकले। water content w the dry density is equal to अगी में ले डिस्कास गरिशेगे को question होयो याशको चाहिए सही उतर हुने भायो w by 1 plus of rho यहने density by 1 plus of w water content यहने की bulk density by 1 plus of w उन्छा gamma d by 1 plus of water content उन्छा w यो कुरा याद राखनो ला dry density is equal to bulk density by 1 plus of w यहने रो चाहिए bulk density दिया गो शार w चाहिए water content दिया शा तहीं बरे यहने c उतर हुने भायो हुना अब यहते कराम आप question number question number 45 मा जाऊ अब question number 45 मा जाऊ water content of a soil can अगी मा बने के थिया यहसको water content को भैलू lower limit तो 0 शा तो अपर limit चाहिए fix छे ना तो जत्ती पनी होना सक्षा तहीं बरे यह को चाहिए b greater than 100% d चाहिए उतर हुन्छा यह को detailed explanation हेर्नूस हेर्नूस water content को फर्मुला के हो www wet of water by wet of solid है ना यह water content को भैलू greater than 1 हुन्छा याने के 100% रंदा बडी हुन्छा water content को भैलू स्वाइल को केस मा water content को भैलू चाहिए 100% रंदा बडी ने हुन्छा रा which of the following S को चाहिए 47 नामर मा एर्नूस which of the following type of soil is transported by gravitational force यह पनी मा अगी discuss गरी सके थे खोशा बडी हें चाहिएं को पनी मा यह जी तेलस बहना बडी नामरां जी टेलस यहाँ देगो अग कोणे बडी ने है यहाँ तेलस को को सपनी सोच रा कुने बडी बडीन नामरां यह जै पनी सोच तो को जैए उत्तर होन्चा नामरां आखने निवार चाएर बाट हुँछ रो द्यू सेंड शोध रोर्छी दर स्तिसेंड नाई उन्टा मैंज़ आखने यह कुरा याद राखनो ला टांस्पोर्टेड एजन्सी बाता क्वेस्चन देरेने संभावित क्वेस्चन अड़ हुँँचा तेहिं वेरा चारोटे इसको सही उतर के हुँचा 0 देखि N देखि N देखि 100% न देखि N देखि 100% और ओप्शन C मेरे को सही न इस ग्रेटर दान जरो और ओप्शन D मेरे को सही उतर हुँचा तपाय को सही उप्तर हुँछा अशको A, 0 to N to N हुँछा, N to 100% हुँछा, अशको डिटेल्ड एक्सप्लानेशन तोला है अरनुआ हुछ अनि यसमा चाहे बैली टेंजफर है न परसे पोरोसिटी, पोरोसिटी is equal to volume of void by the total volume of soil मास हुँछा रा volume of void by total volume of soil plus of volume of void हुँछा अश्मा अश्मा चाहे volume of void by volume of solid मात्रे हुदा खेरी तेसला वाइड रेस्चियो बन्षा अश्मा बोलूम अफ स्वाइल चाहे पोला सा, बोलूम अफ वाइड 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 दियो वने पोरोसिटी हुँछा इसको भ्यालू भ्यारीज गर्षा 0 देखी यहन देखी 1 परसेंट याने की 100 परसेंट 0 to 1 हुँछा ए न तेही बारा 0 to 100 परसेंट वहुँए अश्मा सही उतर यह हुँछा अब क्वेश्चन नमर 49 मा जाओं, 49 नमर को क्वेश्चन एरनू, Select the correct range of density index ID, एसको सही उतर हुँछा तपैको D, 0 0 बन्दा कम और इकल टू 1 हुँछा है न, 0 बन्दा कम 0 देखी एक समा भुजनू न, 0 और 0 देखी एक समा भुजनूस, यती हुँछा तो इसको चाहिए D हुँछा, और relative density को फर्मुला E maximum minus of E, और E maximum minus of E minimum हुँछा, यो चाहिए E natural void ratio हुए न, यो चाहिए E maximum is equal to 0.9, और natural void ratio यादर को अला, यो minimum को value चाहिए 0.36 हुँछा, और DR is equal to 0 हुदा खेरी चाहिए, relative density is equal to 0 हुदा याशको चाहिए value infinity, याशको value चाहिए 100% हुँछा, यो कुरा याद राखना हुँछा, relative density को value चाहिए 0 दिखी, 100% समा भारिज गर्षा, यो कुरा सुद्ना खोजे थियो, त्यासमा 49 नमर मा, to the total volume of the soil mass is equal to a, total volume of soil mass, volume of void by total volume of soil mass, याशको चाहिए सही उतर हुँछा तपैको total volume of soil mass वने शान, याशको उतर हुँछ, porosity, volume of solid मात्रे भंदा खेरी, void ratio हुँछा, यो पनी याद राखना हुँछा, percentage of porosity चाहिए भंदा खेरी, volume of air content by total volume हुँछा, यो porosity is equal to volume of void by total volume of soil mass हुँछा, air content स्वद्धी दाखेरी, volume of air by volume of void हुँछा, रा, void ratio is equal to volume of void by volume of soil mass, याशको रिलेशन राखना हुछा, air content रा, saturation, saturation capacity, saturation density को रिलेशन राखना हुछा, determination of water content होने शो, यो मोपेलाने discuss गरी सेगे गो थिये, must accurate हंदा खेरी oven drying method मा चाहिए जानू होला, रा, याश्ते करम मा आवा 52 मा चाहिए याश्ते गुमाया को question हो त्यों हो यो 52 नूमर को question हो यो फ्रोपर फिल्ड कंट्रोल, which of the following method is best suitable for quick determination of water content of soil mass? याश्ते को चाहिए सही उत्तर हुँछा, तपैको calcium carbide method होने शो, तपैला यादी accurate method भंदा खेरी, यो oven drying method मा लगाऊनू होला, याश्ते मा यादी quick determination को लागी गरनू शो, बने calcium carbide method होने शो, 52 को question पनी अली कती गुमाय को question थियो, 53 नमर में जानूँछ, दप ratio बने शो, यो formula दिया शो, कसको formula हो, त्यो चाहिए पता लगानू बने शो, liquid limit minus water content by plastic city index, याश्ते को चाहिए सही उत्तर हुँछा consistency index, liquid limit minus water content by plasticity index, यो अटर बर्ग ग्राफ मा चाहिए हरनू होला, तपेले माजाले हरनू liquid limit, plastic limit, plastic limit, shrinkage limit को चाहिए, बीच को चाहिए, याश में यो ग्राफ बाट तपे चाहिए, सबे formula चाहिए, निकालना सकना होंच, मार डिसकोस गरी सेके छो, प्रिविएस वीडियो मा, यो वीडियो लेंदी होने बहत, ये भर महागाडी को question अरूपनी यो यो योटा question हेट दुनूँश, यदि when the plastic limit of a soil is greater than the liquid limit, then the plasticity index is reported as, यदि IP is equal to IW, या लहीना, liquid limit मैंस plastic limit हुँँछ, यदि plastic limit ने यदि greater than liquid limit भहे दियो बने, यो negative मा, shear आऊस plasticity index थे, ये ये हुँँँच, ये हुँँच, ये हुँच, ये हुँच, ये हुँच, ये ये हुँच, ये हुँच, ये हुँच, ये 56 नमर को question हेट नूश, एकोडिंग तो the IAS soil classification, शील्ट साइज चाहिं कती हुँच, ये सोदेश, बोल्डर को साइज greater than 300 mm, रो कोबल को साइज 300 to 80 mm, रो ग्रेवल को साइज 80 to 4.75 mm, रो 4.75 to 75 micron sand को हुँच, ये हुँच, ये ये को चाहिए हुँच, एना, शील्टस얌र को हुँच, रो लेस दैन, टु माेकरोण चाहिए, कले को हुँच, ये चाहिमा, डिस्कम्स गरिस हे थिया अगी, ये साइज मांँं स्वधेँको, शील्ट को चाहिए कुण हुँच, 75 to 75 to 2, मा surge, तेह संग साहिएुच sebagai Fal D S मा D मा लगानू हला औनी यो चाहिए Soil Classification रसाइज चाहिए यादगरनू हला यो 58 नमर को question मा एरनुस 58 नमर मा के रहेगाशा Sand particles are made of sand particles made of rock material हुँँशा असको सही उतर 58 नमर को question मा पनी ध्यान दिनू 59 नमर को question एरनुस The critical hydrodic gradient Ic of a soil mass of a specific gravity G and void ratio E is given by Ic is equal to G minus 1 by 1 plus E हुँँशा नहीं ते भर असको सही उतर हुँए भाय बी अबा question नमर 59 मा जाऊं 59 नमर को question रहेगाशा Which of the following method is more suitable for the determination of permeability of clay soil Falling head method चाहिए most suitable method हुँशा एसको लागी permeability determination को लागी अनि यो horizontal constant head method बंडा body चाहिए यो suitable हुँशा यो falling head method है ना ते वर पर यो आसमा अटर बर्ग लिमिट को graph चाहिए इसमा एरनो अला प्लास्टिक लिमिट मा चाहिए सबय स्वैल को प्रोपर्टी डिफ्रेंट हुँशा यो आसमा बने को स्वैल रिटेन इस लिक्विड स्टेट अला पोजेज आ स्मॉल शेरिंग स्टेंथ अगेंस्ट अगेंस्ट फलोइंग फलोइंग वनेशा ते वर यासको सही उतर हुँशा लिक्विड लिमिट ये चाहिए सही उतर हुँशा अब क्वेश्चन नमर शिष्टी टू माया हुँशा अकोर्डिन तो इंडियन स्टेंडर दा स्पेसिफिक ग्राविटी इस दा रेशियो अप दा यूनिट वेट अफ वाटर अट टेम्प्रेचर अब तो इंडियन स्पेसिफिक ग्राविटी इस दा स्टाविटी इस डिग्रिट नियु टेम्प्रेचर माया हुँशा अरे यू टेस्ट करीन था उनिट वेक्ट अफ शोलीट वाई उनिट वेट अफ वाटर रेशियो को चैए इस पेसिफिक ग्राविटी वह न शाए अनि और को फर्मुला पनी चा WS by Vs इन्टु गामा W अनि Gs पिकोनेमिटर टेस्ट मा चाहिए W2-W1 by W4-W1-W3-W2 उन्छा योचा अनि योचाइड डिग्री योचाइड वाटर को टेंपरेचर फोर डिग्री सेंटिग्रेट मा उन्छा पनादया और अब 63 तिर जाऊं, 63 मा के रहो गोशा, for the general engineering purpose, for the general engineering purpose, soil are classified by the particle size distribution classification हुदेन, unified soil classification हुँँछा, किने कि असमा 18 ग्रूप मा, soil लेकरा classify करेको हुँँछा, रते बयर्यास को सही उतर हुने वयता पाईको D, 63 को चाई D हुँँछा, अब 64 मा जाऊं, 64 मा रहो गोशा, ferritic line is defined as the line within a dam section below which is, which there are, within the dam चाई जती तला आओ दे गर्शान, positive hydrostatic pressure ने हुँछा, within dam भन्दा केरे, positive hydrostatic pressure हुँछा, यो कुरा याद राख नोला, within dam या या देगोशा, यो चाई याद नोला, यासला चाई ferritic line वंचा, या जुन, dam भीतर यो चाई लाइन गवागोशा, यासला चाई फिरतिक line वंचा, विदिन जती चाई ड्याम ती रहा हुँछा, या अणि विदिन ड्याम उंचा, या चाई positive hydrostatic pressure ने एपलाई उंचा, यास्त शाधी अरू आज आको वीडियो धेरे ने, लेंदी भय, आज पहिशठी ओटा क्वेश्चन बंदा पलस ने, डिस्क्राइब गरे टा वेल एक्स्प्लान्ट तरिकाले मा यास मा बताये न, यास बाटा तपायारू पक्वेपनी चार्शो पांच ओटा क्वेश्चन बंण सकीन चा यादी बनाऊ दा खिरे, या बंदा बडी चाई लोग इम्पोर्टेंट क्लेक्शन अड़ू को सब्जेक्ट वाइज पिरिप्याशन अस्ते अब बीच विच मा चाहें मिक्स मैक्स गरेड़ा पनी लिया उछू, तही वहरा हम्रो चैनल लाइक र शेयर गरेड़ा सपोट गर दीनु वला, यादी रा हम्रो लागे बने लाइक ग चाहें में वीडियो चाहें आउद आखिरित तपाई को यूटूब मा नोटिफिकाशन आऊशा, हस्त साथ यहरू, धन्यबाद, थैंक्स फोर वाचिंग